हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका advance agriculture YouTube channel पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं aalu ki kheti के ऊपर हमारी यह वीडियो रहने वाली है। तो aalu ki kheti PART-3 पर आपका मोस्ट welcome है। और आज की इस वीडियो पर हम बहुत ही बड़े विषय के बारे में बात करने वाले हैं। आलू की फसल पर जो ब्लाइट आता है, चाहे अर्ली ब्लाइट हो या फिर लेट ब्लाइट हो, यानी अंगेती झुलसा या फिर पछेती झुलसा को आप कैसे समय रहते प्रिवेंटिव के रूप में कंट्रोल और रोकथाम कर सकते हैं। क्योंकि लेट ब्लाइट एक ऐसा झुलसा है, एक ऐसी बीमारी है, यदि फसल पर कुछ ज़्यादा ही बड़ी मात्रा पर फैल जाता है तब कोई भी फफूंदनाशक काम करने वाली नहीं है। तो प्रिवेंटिव के रूप में हमारी आलू की फसल पर ब्लाइट ही ना आए तो प्रिवेंटिव के रूप में सबसे बेस्ट दवाइयाँ कौन सी हैं, और यदि हल्का फुल्का अर्ली ब्लाइट या फिर लेट ब्लाइट आ भी चुका है तो उसे भी आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं आलू की फसल पर सेकेंड स्प्रे कब करना चाहिए, किस स्टेज पर करना चाहिए और बेस्ट फफूंदनाशक कौन सी हैं। इस वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आलू की फसल पर सेकंड स्प्रे पर आप जब आलू की फसल लगभग 40 से 45 दिन के आसपास की होती है, लेट ब्लाइट या फिर अर्ली ब्लाइट का हल्का फुल्का प्रकोप है, तो आप जैसे रेडोमिल गोल्ड फफूंदनाशक आती जिसमें मैंकोजेब प्लस मेटालेक्सिल का कॉम्बिनेशन है, आप 30 ग्राम 15 लीटर पानी में घोल करके छिड़काव कर सकते हैं। लेकिन जब हमारी आलू की फसल बुआई से लगभग 40 से 50 दिन के आसपास की होती है और लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट के जो सिम्टम्स हैं कुछ ज़्यादा ही दिख रहे हैं, तो आप BASF company की कैब्रिटॉप फफूंदनाशक का छिड़काव कर सकते हैं। BASF company की कैब्रिटॉप 15 लीटर पानी में 40 ग्राम की दर से छिड़काव कर सकते हैं। यदि आलू की फसल पर हल्का फुल्का ब्लाइट का प्रकोप है तो आप इन फफूंदनाशक का छिड़काव कर सकते हैं, जैसे रेडोमिल गोल्ड फफूंदनाशक है, मॉक्सीमेट है, कर्जट है, रिवर्स फंगिसाइड जैसी फफूंदनाशक का आप छिड़काव कर सकते हैं। लेकिन कुछ ज़्यादा ही बड़ी मात्रा पर ब्लाइट का प्रकोप हो चुका है तब आप जैसे एक्रोवेट आती जिसमें डाइमेथोमॉर्फ और मैथीराम का कॉम्बिनेशन है। इसके अलावा नेटवो फफूंदनाशक का आप छिड़काव कर सकते हैं जिसमें ट्राइफ्लॉक्सीस्ट्रोबिन और टेबुकोनाजोल का कॉम्बिनेशन है। इसके अलावा कैब्रियोटॉप फफूंदनाशक का छिड़काव कर सकते हैं जिसमें कॉम्बिनेशन है मैथीराम प्लस पाराक्लोस्ट्रोबिन का कॉम्बिनेशन है, इसका भी छिड़काव आप कर सकते हैं। इसके अलावा इक्वेशन प्रो का भी आप छिड़काव कर सकते हैं जिसमें साइमोक्सिनिल बाईस दशमलव एक परसेंट प्लस फेमोक्साडॉन सोलह दशमलव छः परसेंट का कॉम्बिनेशन है जो कि एस सी फॉर्म में आती है। इसके अलावा बायर कंपनी की इनफिनिटो फफूंदनाशक का भी आप छिड़काव कर सकते हैं। आप इन फफूंदनाशक का भी छिड़काव कर सकते हैं। तो इस वीडियो पर हमने बताया आलू की फसल पर यदि कम हल्का फुल्का ब्लाइट का प्रकोप है तो आप मीडियम रेंज की फफूंदनाशक का छिड़काव कर सकते हैं और अधिक ब्लाइट है और प्रिवेंटिव के रूप में ही बढ़िया काम करने वाली हैं यह फफूंदनाशक। यदि आलू की फसल पर लेट ब्लाइट कुछ ज़्यादा ही फैल गया है तब कोई भी फफूंदनाशक काम करने वाली नहीं है। ध्यान रहे, आलू की फसल पर यदि हल्का फुल्का ब्लाइट है तब आप 100% कंट्रोल कर पाएंगे। यदि ब्लाइट कुछ ज़्यादा ही फैल गया है तब कंट्रोल कर पाना काफ़ी मुश्किल वाला काम होता है ब्लाइट पर। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। धन्यवाद।